एक गाव में एक किसान रहता था, एक बार उसे कहीं से बास का एक अंडा मिला, उसने वह अंडा मुर्गी के अंडे के साथ रख दिया, मुर्गी उस अंडे को अन्य अंडों के साथ सेने लगी, कुछ दिनों में मुर्गी के अंडे में से चूजे निकल आये और बास के अंड बड़ा होने लगा। चूजों के साथ रहते हुए उससे कभी अहसास ही नहीं हुआ कि वह चूजा नहीं बलकी बाज है। बड़ा उचा उचा उड़ने की वह कोशिश ही नहीं करता था। एक दिन उसने उचे आकाश में एक बाज को उड़ते हुए देखा। इतनी उचाई पर उसने किसी पक्षी को पहली बार उड़ते हुए देखा था। उससे बड़ा अच्छरज हुआ। उसने चूजों से ज्यादा उचाई पर उड़ता है। कोई दूसरा पक्षी उसकी बराबरी नहीं कर सकता। यदि मैं भी उसके जैसा उड़ना चाहू तो। बाज के पूछा कैसी बात करते हो। मत भूलो तुम एक चूजे हो। चाहे कितनी ही कोशिश कर लो बाज जितना नहीं उड़ पानली और कभी उचा औरने की कोशिश ही नहीं की। बाज होने बावजूद वह पूरी जिंदगी मुर्गी के समान जीता रहा। सी, सोच और दृष्टिकोन का हमारे जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव पढ़ता है। हम सभी क्षमता और संभावनाव से परिपूर्ण चाहे हम कैसी भी परिस्थिती में क्यूं नहों, हमें आवश्यकता है अपनी क्षमता पहचानने की और अपनी सोच तथा दृष्टिकोन को व्यापक बनाने की। हम स्वयम को चूजे समझेंगे तो चूजे ही बनेंगे और बाज समझेंगे, तो बाज बनेंगे। खुद क कम न समझें, अपनी क्षमता को सीमित न करें, बाज बनें और जीवन में उची उडान भरें।